राजधानी दिल्ली में एक नीजी स्कूल की बढ़ती मनमानी देख केजरिवाल सरकार ने उसकी मान्यतार रत कर दी है दरसल ये स्कूल लगातार फीस में बड़ोत्री कर रहा था जिसकी शिकायते लगातार मिल रही थी जिसके चलते सरकार ने ये एक्शन लिया है बता दे पीतम पुरा इस्थित बाल भारती पबलिक स्कूल की मान्यतार रत कर दी गई है अगले सत्र 22-23 में स्कूलों में चातरों को एडमिशन नहीं मिलेगा साथ ही स्कूल में पढ़ रहे चातरों को आसपास के स्कूलों में ट्रांसफर किया जाएगा वही निदेशाले द्वारा स्कूल में तैनाज सिक्षकों और अन्य करमचारियों को भी चैल्ड एज्यूकेशन सोसाइटी के माध्यम से संचालित स्कूलों में ट्रांसफर किया जाएगा हाला कि उसकूलों को सेक्षणिक सत्र साल 2021 से 22 का सत्र पूरा करने की अनुमती होगी लेकिन इसके बाद दाखिला नहीं लिया जाएगा वही एक विकल्प ये भी है कि माता पिता चाहें तो अपने बच्चों का सरकारी स्कूल में प्रवेश करवा सकते हैं बताया जा रहा है कि बालभारती पबलिक स्कूल का सारा रिकॉर्ड चायल्ड एजूकेशन सोसाइटी को सौब विया गया है अब निदेशाले या ने किसी अथोटी द्वारा स्कूल से संबंधित कोई भी जान करी एजूकेशन सोसाइटी द्वारा ही दी जाएगी बता दे दिल्ली सरकार को नीजी स्कूलों द्वारा मनमाने धंग से फीस वसूलने की लगाता शिकायते मिल रही है जिन पर निदेशाले कारवाई कर रहा है और जिसके चलते अब इस स्कूल पर कारवाई की गई है ब्यूर रपोर्ट नवोदे टाइम्स दिल्ली